नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। पद और अवसर की गरिमा जो बनाकर रखते हैं सार्वजनिक जीवन में, वो जिनके पास जो पद है उससे नहीं, अपने इस आचरण से वो समाज की नज़रों में बड़े होते हैं। और हमारा भारतीय समाज और भारतीय संस्कृति जो है विविधताओं से भरी हुई है। अलग-अलग तरह के उदाहरण देखने को मिलते हैं और ये हमारे आप पर निर्भर करता है कि हम किसका अनुसरण करते हैं, किसका अनुकरण करते हैं। तो कौन हमारे लिए आदर्श है और कौन ऐसा है जो त्याज्य है, जिसकी तरफ नहीं जाना चाहिए। इसके दो बहुत बिल्कुल ताज़ा उदाहरण आपको देता हूँ। सार्वजनिक जीवन में कैसी मर्यादा होनी चाहिए, कैसा मर्यादित आचरण होना चाहिए और कैसा नहीं होना चाहिए। दो जो है तस्वीरें हैं एक दूसरे के बिल्कुल उलट, और दोनों बड़े वरिष्ठ नेता। एक मुख्यमंत्री था, एक मुख्यमंत्री है। दोनों के आचरण में आप देखेंगे तो ज़मीन आसमान के, एक का आचरण हार के बाद। देखिए, व्यक्ति की असली पहचान होती है संकट में, और राजनीति की बात करें तो चुनाव में हार के बाद कि वो किस तरह का व्यवहार करता है, किस तरह का आचरण करता है, किस तरह की बातचीत करता है। और दूसरा जीत में भी होता है। जीत में अगर आप जो है आपे से बाहर नहीं जाते तो ये आपके बड़प्पन का प्रतीक है। तो अब ज़्यादा इस बारे में बात न करके उदाहरण पर सीधे सीधे आ जाता हूँ। दो राज्य हैं, एक है उड़ीसा। naveen patnaik 24 साल तक मुख्यमंत्री रहे और उन पर एक भी दाग नहीं लगा, न तो भ्रष्टाचार का न परिवारवाद का। भारतीय राजनीति में ऐसे उदाहरण आपको बहुत बिरले मिलेंगे। naveen patnaik जैसा आदर्श आपको राजनेता बड़ी मुश्किल से मिलेगा। वो 24 साल के शासन के बाद इस चुनाव में, चूँकि इस बार जो लोकसभा का चुनाव हुआ, इस बार नहीं मतलब लंबे समय से हो रहा, 2009 से ही लोकसभा और विधानसभा का चुनाव, बल्कि 99 से उड़ीसा में लोकसभा और विधानसभा का चुनाव साथ-साथ हो रहा है, तो उनकी पार्टी हार गई। उड़ीसा में लोकसभा की 21 सीटें हैं। naveen patnaik की पार्टी बीजू जनता दल को एक भी सीट नहीं मिली। 20 सीटें भाजपा जीत गई और एक कांग्रेस पार्टी जीत गई। विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिल गया, कुल एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, उनमें से बहुमत के लिए जो ज़रूरी था उससे ज़्यादा अठहत्तर, सेवेंटी एट सीट्स BJP को मिली और बीजेडी सिर्फ इक्यावन, फिफ्टी वन सीटों पर रह गई।
और आपको याद होगा कि इस चुनाव में उनके खिलाफ BJP ने बड़ा आक्रामक चुनाव प्रचार किया और जब 12 तारीख को भारतीय जनता पार्टी के पहले मुख्यमंत्री का शपथ ग्रहण समारोह था, उड़ीसा में पहली बार भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री बना है मोहन चरण मांझी। ये संघ से जुड़े स्कूल में टीचर थे, पंचायत का चुनाव जीते थे काफ़ी पहले, वहाँ से उठकर मुख्यमंत्री पद तक पहुँचे हैं। शपथ ग्रहण से पहले वो गए naveen patnaik से मिलने। अब देखिए naveen patnaik मतलब कोई भी जो सत्ता में कभी मंत्री नहीं रहे, उनका आप अहंकार देखिए। और naveen patnaik जो 24 साल जो है मुख्यमंत्री रहे, जब मोहन चरण मांझी naveen patnaik के घर पहुंचे तो naveen patnaik दरवाजे पर हाथ जोड़े उनका इंतजार कर रहे थे, उनके स्वागत के लिए खड़े थे। अब इस तरह की ह्यूमिलिटी, इस तरह का आचरण, इस तरह की गरिमा, इस तरह का गरिमापूर्ण व्यवहार, ये आप एक बड़े राजनेता से इसकी अपेक्षा करते हैं। और मैं तो बार-बार कहता हूं कि राजनीति में, सार्वजनिक जीवन में, खासतौर से राजनीति में, नेता का व्यवहार जितना ही मृदु होता है, जितना ही गरिमापूर्ण होता है, लोग उसको उतना ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो अब ये नवीन बाबू का आप जो है व्यवहार देख लीजिए, वो चाहते तो मना भी कर सकते थे, मिलने से मना कर देते, या मना नहीं करते, मिलते भी तो भाई इंतज़ार करते कि आइए ड्राइंग रूम में बैठिए, आकर बैठ जाते, उसके बाद आते, जो अक्सर नेता करते रहते हैं। जो चार दिन जिनको पद मिल जाता है, चार दिन का, वो उनमें भी ये गुरूर आ जाता है। लेकिन जो 24 साल मुख्यमंत्री रहा हो लगातार, उसमें इस तरह का अहंकार लेश मात्र भी नहीं। और इतना ही नहीं, वो मोहन चरण मांझी के शपथ ग्रहण समारोह में भी गए। पूर्व मुख्यमंत्री, निवर्तमान मुख्यमंत्री के नाते जनतांत्रिक जो व्यवस्था है उसमें ये अपेक्षा की जाती है कि जो आउटगोइंग चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर या सरकार के लोग हैं, नई सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। तो नवीन बाबू वहाँ पहुँचे तो देश के प्रधानमंत्री, देश के गृह मंत्री दोनों हाथ जोड़कर गर्मजोशी से दोनों ने उनका स्वागत किया। और आपने अगर वीडियो देखा हो, उस समय का दृश्य देखा हो, तो नवीन बाबू इस तरह से मुस्कुरा रहे थे, उनके चेहरे पर ऐसी शांति और खुशी थी मानो उन्हीं की पार्टी जीती हो और वो श-, उनका शपथ ग्रहण होने जा रहा हो।
ये होता है गरिमापूर्ण आचरण, जिसका उदाहरण पेश किया naveen patnaik ने। इतना ही नहीं, 24 साल जब मुख्यमंत्री रहे, केंद्र राज्य का संबंध किस तरह से होना चाहिए, मुख्यमंत्री को किस तरह इसको निभाना चाहिए, उसका भी उदाहरण उन्होंने पेश किया। चाहे मनमोहन सिंह की सरकार रही हो, चाहे अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार रही हो, चाहे नरेंद्र मोदी की सरकार रही हो, केंद्र से उनके संबंध कभी नहीं बिगड़े। केंद्र के खिलाफ कोई कटु बयान उन्होंने कभी नहीं दिया, केंद्र से कोई झगड़ा नहीं किया, लेकिन अपनी मांगों पर जो उनको लगा कि उनकी जो है वाजिब मांग है, हक है उनका, उससे कभी पीछे भी नहीं हटे। अपने राज्य के लिए, अपने राज्य के विकास के लिए केंद्र से जो सहायता चाहिए होती है वो मिलने में उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। सरकारें बदलती रहीं, पार्टियां बदलती रहीं, लेकिन naveen patnaik और उड़ीसा के लिए केंद्र में कोई भी सरकार रही हो उसने कभी मना नहीं किया। तो एक दूसरा उदाहरण उन्होंने प्रस्तुत किया, केंद्र राज्य संबंध को कैसे मजबूत बनाया जा सकता है, बेहतर बनाया जा सकता है। तो ये तो बात हुई उड़ीसा की। अब दूसरे राज्य पर आ जाइए। आप शायद अंदाज़ा आपने लगा लिया होगा मैं किस राज्य की बात करने जा रहा हूँ। मैं पश्चिम बंगाल की बात करने जा रहा हूँ। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं mamata banerjee, तेरह साल से मुख्यमंत्री हैं। naveen patnaik जितने साल रहे उससे लगभग आधे साल, आधे साल से थोड़ा ज़्यादा है, तेरह साल हो गया है उनको, और मुख्यमंत्री हैं वो, और अपनी पार्टी की सर्वे सर्वा है, सर्वोच्च नेता है, और india alliance की सदस्य हैं। इस बात पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा, अलायंस में, इंडी गठबंधन में किस तरह के नेता हैं, किस तरह के लोग हैं। mamata banerjee और india alliance के बाकी सारे साथी दलों का इस लोकसभा चुनाव में जो सबसे बड़ा मुद्दा था कि इस देश से लोकतंत्र खत्म हो रहा है, लोकतंत्र को बचाना है, लोकतंत्र की गरिमा को बचाना है, जो संवैधानिक संस्थाएं हैं उनको बचाना है, संविधान को बचाना है। ये सब नारे दिए गए, ये सब बातें हुई, ये सब भाषण दिए गए, लेकिन आचरण का अंतर देखिए। पश्चिम बंगाल एकमात्र राज्य है ऐसा देश का जहां चुनाव जीतने वाला हिंसा करता है, हारने वाला खिसियाहट में करे, ये बात समझ में आती है, हालांकि वो भी नहीं होनी चाहिए, किसी भी हालत में नहीं होनी चाहिए, किसी भी सूरत में नहीं होनी चाहिए। लेकिन mamata banerjee चुनाव अगर, अगर प्रचंड बहुमत से भी जीत जाएं, सबसे ताज़ा उदाहरण तो जो है इस चौबीस से पहले दो हज़ार इक्कीस का है, जब विधानसभा चुनाव जीती वो लगभग दो सौ पंद्रह सीटें जीती, उसके बाद भी हिंसा का तांडव किया और सरकार स्पॉन्सर्ड हिंसा थी।
कई एफआईआर लॉन्च हो चुकी है, कोर्ट के आदेश पर एफआईआर दर्ज हुई है, जांच चल रही है और उसमें सामने आ रहा है कि तृणमूल कांग्रेस के लोग मिले हुए थे, यहाँ तक कि प्रशासन के और पुलिस के लोग मिले हुए थे उस हिंसा को बढ़ावा देने में और जो हिंसा कर रहे थे उनको बचाने में। तो इससे आप पश्चिम बंगाल की राजनीति के बारे में अनुमान लगा सकते हैं सहज ही। इस चुनाव में mamata banerjee 42 सीटें हैं कुल, 42 पश्चिम बंगाल में लोकसभा की, उनमें से उनतीस, 29 पर उनकी पार्टी जीती। 2019 के चुनाव में उनकी पार्टी 22 सीटों पर जीती थी, यानी उनकी सीटों की संख्या बढ़ गई। और उनकी जो मुख्य प्रतिद्वंदी है भारतीय जनता पार्टी, उसको 2019 में 18 सीटें मिली थी, इस बार सिर्फ 12 मिली, उसकी सीटों की संख्या घट गई। और जो उन्होंने कोशिश की कि सीपीएम और कांग्रेस उठने न पाएं, उसमें भी वो सफल रही। कांग्रेस को पिछली बार यानी 2019 में 2 सीटें मिली थी, इस बार सिर्फ एक सीट मिली। अधीर रंजन चौधरी जो लोकसभा में कांग्रेस के नेता थे, वो अपना चुनाव हार गए। अब mamata banerjee की जगह कोई भी नेता होता, ये किसी पार्टी का नेता होता, तो उसके लिए इससे बड़ी खुशी का अवसर और क्या हो सकता है। ये तो समारोह का, जश्न का समय था। इतनी बड़ी जीत हुई है mamata banerjee की और उनकी तृणमूल कांग्रेस की, जबकि ये माना जा रहा था कि उनकी हालत बड़ी खस्ता है और बहुत बुरा हाल होने वाला है। भारतीय जनता पार्टी नंबर 1 की पार्टी लोकसभा में पश्चिम बंगाल से बन सकती है, इस तरह की बातें हो रही थी, इस तरह का आकलन किया जा रहा था, मैं भी उनमें शामिल था। लेकिन हुआ उल्टा। mamata banerjee की इतनी बड़ी जीत हुई, उसके बाद उन्होंने जो किया उस वो आने वाले खतरे का संकेत है कि ये जो india alliance के लोग हैं, ये बात कर रहे हैं जनतंत्र बचाने की, लेकिन दरअसल ये जनतंत्र विरोधी लोग हैं। mamata banerjee ने जो किया आपकी कल्पना से भी बाहर है वो। दुनिया के किसी जनतांत्रिक देश में इस तरह का उदाहरण आपको नहीं मिलेगा। मैं केवल राजनीतिक हिंसा की बात नहीं कर रहा हूं। जिस दिन शपथ ग्रहण समारोह था, यानी 9 जून को केंद्र सरकार का, मोदी सरकार का, मोदी ने तीसरी बार शपथ ली प्रधानमंत्री पद की। जवाहरलाल नेहरू के बाद वो दूसरे नेता हैं जो लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बने। अब ऐसे मौके पर क्या होना चाहिए?
विपक्ष के नेता के तौर पर आपको नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री को बधाई देना चाहिए। कांग्रेस पार्टी की ओर से अभी तक बधाई नहीं आई। mamata banerjee ने तो उनको पहले ही जो है चुनाव से पहले ही जब 19 में जीते थे उसके बाद ही प्रधानमंत्री मानने से ही मना कर दिया था, लेकिन इस बार तो उन्होंने सारी हदें पार कर दी। जिस दिन जब शपथ ग्रहण समारोह चल रहा था दिल्ली में रायसीना हिल्स पर, राष्ट्रपति भवन के फोरकोर्ट में, उस समय mamata banerjee ने अपने पूरे घर की बिजली बंद कर दी और अंधेरे में बैठी रही। तो वो जनतंत्र का मातम मना रही थी। ये जो नैरेटिव चलाया गया जनतंत्र खत्म हो जाएगा, ईवीएम सब मैनिपुलेट हो गई है और मोदी के तो हारने का सवाल नहीं, मोदी की सीटें बढ़ने वाली हैं, ये सब कहा जा रहा था कि मोदी जो है विपक्ष को कहीं भी जीतने नहीं देंगे, वो सारे नैरेटिव ध्वस्त हो गए। विपक्ष को उसकी उम्मीद, जो वास्तविक उम्मीद थी, दावे की बात नहीं कर रहा हूँ, उससे ज़्यादा सीटें मिली और भारतीय जनता पार्टी की उम्मीद और दावे के विपरीत उसको कम सीटें मिली। फिर भी भारतीय जनता पार्टी ने ईवीएम पर सवाल नहीं उठाया, चुनाव आयोग पर सवाल नहीं उठाया, लेकिन india alliance के लोग अब भी इस जनादेश को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। और mamata banerjee ने जो किया वो तो गजब ही है। इस तरह का आचरण मुझे याद नहीं आता कि आज़ाद भारत में भी कभी किसी पार्टी ने किया हो। जब उन्नीस सौ चौरासी में विपक्षी दलों का सफाया हो गया था, भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ दो सीटें मिली थी, तब भी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने इस तरह का आचरण नहीं किया था। तब भी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने ये नहीं कहा कि राजीव गांधी ने चुनाव को बेईमानी से जीता है। उन्होंने जो जनादेश मिला कांग्रेस पार्टी को और राजीव गांधी को, उस पर न तो सवाल उठाया न संदेह व्यक्त किया। लेकिन narendramodi को जब स्पष्ट बहुमत उनकी पार्टी को अकेले नहीं मिला, हालांकि जो है NDA को मिला है, गठबंधन को, चुनाव पूर्व जो गठबंधन था NDA, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, उसको पूर्ण बहुमत मिला है, उसके बावजूद विपक्ष संतुष्ट नहीं है। और mamata banerjee बधाई देना तो दूर, इस जनादेश का मातम मना रही हैं, तो कैसे आप मान सकते हैं कि उनका जनतंत्र की संस्थाओं में विश्वास है? ये जो प्रवृत्ति है, दरअसल ये जनतंत्र के लिए बहुत बड़ा खतरा है। ऐसे लोग जो चुनाव जीतने के बाद हिंसा करते हैं, और चुनाव जीतने के बाद दूसरी पार्टी जो है वो केंद्र में सत्ता में आ गई, इसका मातम मनाते हैं। तो दो उदाहरण मैंने आपके सामने पेश किए, दो अलग-अलग राज्यों के, दो अलग-अलग नेताओं के, और दोनों मुख्यमंत्री, एक मुख्यमंत्री 24 साल से था, एक 13 साल से मुख्यमंत्री हैं। उनका आचरण देखिए, सार्वजनिक जीवन का आचरण। अब आप तय कीजिए कि किसका व्यवहार गरिमापूर्ण है, किसका व्यवहार अनुसरण करने लायक, अनुकरण करने लायक है और किसके व्यवहार को की निंदा की जानी चाहिए। केवल त्याज्य नहीं है ऐसा व्यवहार, इसकी निंदा, भर्त्सना, आलोचना की जानी चाहिए। ऐसे लोग ही दरअसल जनतंत्र के लिए खतरा है, इसलिए सावधान रहने की ज़रूरत है, सजग रहने की ज़रूरत है, सचेत रहने की ज़रूरत है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।